पहले क्लियर कर रहा हूँ, इस वीडियो में मैं कोई ऐसी बात नहीं बोलने वाला हूँ कि भाई अगर आपने ये टिप्स फॉलो कर ली, अगर ये चीज़ें फॉलो कर ली तो आपका जो Belly fat है वो सारा ही खत्म हो जाएगा। लाइक आपके सिक्स पैक, एट पैक्स या फोर पैक्स आप श्रेड हो जाएंगे, ऐसा कुछ नहीं होने वाला है इस वीडियो को देखने के बाद। इस वीडियो को देखने के बाद आपको एक क्लियर कट आइडिया मिल जाएगा कि Belly fat को कैसे कम किया जाता है एंड हमें अगर Belly fat को कम करना है तो हमें किन चीज़ों को फॉलो करना पड़ेगा, कौन से ऐसे चार स्टेप्स हैं जो मैं इस वीडियो में बताने वाला हूं जिससे आपका Belly fat है वो कुछ हद तक कम होगा, आपको रिजल्ट्स देखने को मिलेंगे, आपका कॉन्फिडेंस लेवल हाई होगा। So without wasting any time let's start the video. So hello guys, my name is Varun Walia and I am a level 4 certified personal trainer. और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि कैसे हम अपना Belly fat है जो उसे कम कर सकते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपको ये चीज़ अंडरस्टैंड करनी पड़ेगी कि spot reduction नाम की कोई भी चीज़ नहीं होती है। Spot reduction माने आप किसी एक स्पेसिफिक जगह से अपना Fat जो है उसे रिमूव नहीं कर सकते हैं। लाइक जैसे मैं बात कर रहा हूँ Belly fat की, ये जो आपको चार चीज़ें, चार स्टेप्स मैं आपको बताऊँगा, ये स्टेप्स फॉलो करने से क्या होगा, आपकी ओवरऑल बॉडी का जो Fat है वो डाउन जाएगा। जब आपकी overall body fat percentage down जाएगी तो आपका जो Belly fat है वो भी कम दिखेगा, ओवरऑल आप थोड़े से मस्कुलर दिखेंगे, थोड़ी आपकी बॉडी कंडीशनिंग में आएगी, कंडीशन कंडीशन में दिखेगी। सो क्या है वो फोर पॉइंट्स? चलिए, सबसे पहला जो पॉइंट है कैलोरी डेफिसिट। गाइस सबसे मेन चीज़ यही है, बहुत सारे लोगों को यही नहीं पता होता है कि कैलोरी डेफिसिट क्या होता है। वो बस जिम कर रहे हैं, डाइट खा रहे हैं, लेकिन उन्हें पता नहीं है कि कैलोरी डेफिसिट क्या है। वो एक्चुअल में कैलोरी सरप्लस में ही खा रहे होते हैं या फिर मेंटेनेंस में खा रहे होते हैं और end end of the month उन्हें ये देखने को मिलता है कि उनका Belly fat रिमूव नहीं हो रहा है या उनकी बॉडी में से Fat Fat लॉस नहीं हो रहा है। सबसे पहले आज ही अपनी Maintenance calories जो हैं वो पता करो। डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, वहाँ पे जाके अपनी हाइट, वेट, एज वहाँ पे डालो, ठीक है। आपका एक्टिविटी लेवल क्या है वो एंटर करो, वहाँ पे आपकी Maintenance calories आ जाएंगी। सो Maintenance calories जब आपकी आ गई, let's suppose आपकी Maintenance calories आई हैं पच्चीस सौ, सो पच्चीस सौ में से आपने क्या करना है, दो सौ से तीन सौ कैलोरीज माइनस कर देनी है। लाइक पच्चीस सौ मेरी Maintenance calories आई तो मैं क्या करूँगा, मैं तीन सौ कैलोरीज माइनस कर दूंगा, मेरी कितनी कैलोरीज होगी, बाईस सौ कैलोरीज। तो मुझे अगर Fat लॉस करना है, अपनी बॉडी से Fat श्रेड करना है, अपना Belly fat कम करना है, ओवरऑल Fat कम करना है, तो मुझे पूरे दिन में बाईस सौ कैलोरीज खानी होंगी, ठीक है। अगर मैं बाईस सौ से कम भी खाऊंगा तो भी मेरा Fat लॉस होगा, अगर बाईस सौ से थोड़ा सा ज़्यादा भी खा लूँगा, तेईस सौ भी खा लूँगा तो भी मेरा Fat लॉस होगा at the end of the day. So मैंने ट्राई करना है अपनी Maintenance कैलोरी से ज़्यादा नहीं खाना है, Maintenance कैलोरी से कम खाने की कोशिश करनी है। सो ये है सबसे पहला स्टेप जो हर किसी को फॉलो करना ही पड़ेगा अगर उसने अपना body fat percentage और Belly fat को कम करना है। एंड सेकंड पॉइंट है बी मोर एक्टिव। अब इसका मतलब क्या है, बी मोर एक्टिव का मतलब है कि ड्यूरिंग द डे कोई भी ऐसी एक्टिविटी करें जिसमें आपकी बॉडी को मूव करना पड़े। लाइक अगर आप आपके आसपास कोई शॉप है, लाइक एक से डेढ़ किलोमीटर के एरिया में है, तो आप ट्राई करो आप वहाँ पे स्कूटर या बाइक से जाने के बजाय वहाँ पे पैदल जाओ। इससे क्या होगा, आपका एक्टिविटी लेवल बढ़ेगा, जिसे हम बोलते हैं NEAT, non exercise activity thermogenesis. ये क्या करता है, आप अगर आप वहाँ पे पैदल जाएंगे तो आप क्या करेंगे, वहाँ पे आप कैलोरीज बर्न करेंगे। सो वही कैलोरीज जब बर्न होंगी तो आपको एक बहुत बड़ी डेफिसिट मिलेगी, कैलोरी डेफिसिट मिलेगी, जिससे क्या होगा, आपका Fat लॉस होना स्टार्ट होगा। अगर आप सुबह का वॉक कर सकते हैं, वो भी बेस्ट है। कार्डियो से आप अपना डेफिसिट ले सकते हैं, 200 से 250 कैलोरीज आप कार्डियो से बर्न कर सकते हैं, ट्वेंटी थर्टी मिनट्स का कार्डियो कर सकते हैं एंड ट्राई कर सकते हैं। आपके पास अगर डॉग है तो आप उसे घुमाने लेके जा सकते हैं, ठीक है। ट्वेंटी थर्टी मिनट्स का आप डॉग के साथ वॉक कर सकते हैं, आप अपनी वाइफ के साथ, अपने हस्बैंड के साथ, अपने बच्चों के साथ वॉक पे जा सकते हैं। The goal is to increase deficit. वो डेफिसिट कैसे इंक्रीज होगा? जब हम अपनी डेली एक्टिविटी इंप्रूव करेंगे, लाइक वॉकिंग, रनिंग, जॉगिंग, अपने डॉग को घुमाना, मार्केट पैदल जाना, ये चीज़ें आपको अपनी डेली रूटीन में ऐड करनी पड़ेंगी। You have to be more active, ठीक है। एंड जो थर्ड पॉइंट है जो मैं देखता हूँ लोग बहुत ज़्यादा मिसिंग होते हैं, लोग बहुत ज़्यादा मिस करते हैं इस चीज़ को, वो ये है कि अपने वर्कआउट में उन्होंने कंपाउंड लिफ्ट्स ऐड नहीं करी होती हैं। नो डाउट कंपाउंड लिफ्ट थोड़ी सी हार्ड होती हैं करने में, लेकिन अगर आप इन्हें अपनी डेली डेली वर्कआउट्स में इन्हें ऐड करेंगे, like barbell press, barbell press और barbell overhead press, dead lift, squats, pushups, pullups, chinups, ये सारी चीज़ें, bench press, incline bench, decline bench, they are also वो सारी कंपाउंड लिफ्ट्स में ही आती हैं। आप जब इन चीज़ों को अपने वर्कआउट में ऐड करेंगे तो आप देखेंगे कि एक तो आपकी ओवरऑल स्ट्रेंथ बढ़ेगी और दूसरा आपकी बॉडी से ओवरऑल Fat लॉस भी होना स्टार्ट होगा। ऐसा आ, मैंने बहुत देखा है कि लोग अक्सर कंपाउंड लिफ्ट्स को इग्नोर करते हैं। क्यों? उन्हें डर लगता है। जैसे लाइक मैंने कई बार सुना है कि लोग बोलते हैं हम डेड लिफ्ट नहीं करेंगे, हमें लगता है कि हमारी बैक इससे इंजर्ड हो जाएगी। एक्चुअल में इससे बैक स्ट्रॉन्ग होती है अगर आप इसे अच्छे तरीके से परफॉर्म करेंगे। और इसके साथ ही साथ एक डेड लिफ्ट बहुत ज़्यादा कैलोरीज भी बर्न करती है, क्योंकि इसमें बहुत सारे मेजर बड़े बड़े मसल्स इन्वॉल्व होते हैं और वो जब मसल्स एक साथ मिलकर काम करते हैं तो आप देखते हैं कि आप बहुत ज़्यादा कैलोरीज बर्न करते हैं डेड लिफ्ट से। कंपाउंड लिफ्ट जो आपकी बारबल ओवरहेड प्रेस है, आपकी बेंच प्रेस है, आपके पुशअप्स हैं, पुलअप्स हैं, ये सारी चीज़ें कंपाउंड लिफ्ट्स में आती हैं जो आपको ऐड करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है अगर आप एक अच्छा वर्कआउट, एक अच्छा Fat लॉस अपना चाहते हैं। एंड जो फोर्थ पॉइंट है, जो कि सबसे मेन पॉइंट है, मैं इस चीज़ पे बहुत ज़्यादा स्ट्रेस देता हूँ कि अगर आपको Fat लॉस करना है, आप अपनी बॉडी में, अपनी फिजिकल अपीयरेंस में चेंज लेके आना चाहते हैं, then you should avoid taking stress. Stress एक बहुत बड़ी दिक्कत है आज के टाइम पे, जो कि हमें Fat लॉस करने में, Muscle बिल्डिंग करने में, हमारी हमें गोल्स अचीव करने में बहुत ज़्यादा मुश्किल करता है, मुश्किल देता है। सो आपने ट्राई करना है कि whenever you are doing fat loss और Muscle बिल्डिंग, आपने स्ट्रेस को अवॉइड करना है। अगर आपको बिजनेस के रिलेटेड स्ट्रेस है, रिलेशनशिप के रिलेटेड स्ट्रेस है, फैमिली स्ट्रेस है, तो आप ट्राई करो मेडिटेशन अपनी डेली रूटीन में ऐड करो, आप डीप ब्रीदिंग ऐड करो, कोई मेडिटेशन क्लासेस लेना स्टार्ट करो, योगा क्लासेस लेना स्टार्ट करो, ताकि आपका जो स्ट्रेस लेवल है वो कम हो। क्योंकि जनरली होता क्या है, जब हमारा जब हम स्ट्रेस बहुत ज़्यादा लेते हैं तो हमारी बॉडी में कॉर्टिसोल, जिसे हम स्ट्रेस हार्मोन कहते हैं, वो बहुत ज़्यादा प्रोड्यूस होने लगता है। तो ऑब्वियसली बात है, जब स्ट्रेस हार्मोन शूट करेगा तो आपका जो टेस्टोस्टेरोन है वो डाउन जाएगा, और जब आपका टेस्टोस्टेरोन डाउन डाउन जाएगा तो आपको वहाँ पे Fat लॉस करना, Muscle बिल्डिंग करना और अपना Belly fat ख़त्म करने में वहाँ पे दिक्कत परेशानी फेस करनी पड़ सकती है। So please guys avoid stress. So इससे क्या होगा, जब आप स्ट्रेस अपनी लाइफ से उसको रिमूव करना स्टार्ट करेंगे, स्ट्रेस को रिड्यूस करेंगे, तो आप देखेंगे आपका Fat लॉस बहुत अच्छा होगा, आपका मूड एलिवेटेड रहेगा, आपके वर्कआउट्स अच्छे जाएंगे, आप, आपकी स्लीप बहुत अच्छी होगी, आपकी रिकवरी बहुत अच्छी हो जाएगी। एंड स्ट्रेस जो है वो आपकी रिकवरी भी ख़राब करता है, आपको अच्छे से नींद नहीं आएगी। और ऑब्वियसली बात है, अगर आप Fat लॉस के ड्यूरिंग Fat लॉस अगर आपकी रिकवरी अच्छी नहीं है तो कहीं ना कहीं आपका जो Fat लॉस है, आपका जो Belly fat है वो कम नहीं होगा एंड आप, एंड आप सफ़र करेंगे। सो ये चार चीज़ें अगर आप फिक्स करेंगे, you will end up have great results. अपनी बॉडी को एटलीस्ट 3 टू 6 मंथ्स का टारगेट दो, ये चार चीज़ों को फॉलो करो। This is not a tip, ये कोई टिप्स नहीं है, ये एक बेसिक एंड प्रैक्टिकल चीज़ें हैं, practical and tried and tested चीज़ें हैं, इन्हें आजमाना स्टार्ट करो। एंड इस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना एंड हमारे इंस्टाग्राम हैंडल पे हमें फॉलो करना मत भूलना। इंस्टाग्राम पे अकाउंट है Yuva Minds एंड यूट्यूब पे अकाउंट्स है Yuva Minds.